नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ एस पी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा रोज़ फ्लावर प्लांट, जो स्मॉल रोज़ फ्लावर प्लांट यानी कि छोटे छोटे रोज़ फ्लावर प्लांट जिसकी अभी Repotting करना है। This is the right time for repotting. आप अपना जितने रोज़ फ्लावर प्लांट है छोटे छोटे हैं, यानी कि दो से तीन महीने हो चुके हैं स्मॉल पॉट में, सिक्स इंच की पॉट में और छोटे पॉट से एट इंच की पॉट में आपको शिफ्ट करना है। तो अभी आप कैसे करेंगे, और यही सही समय है। इस टाइम अभी आप अगर रिपोर्ट कर लेंगे तो आपका फ्लावर प्लांट अच्छा होगा और जो एक महीना फरवरी की जो महीना पूरा मिलेंगे तो आपका फ्लावर प्लांट बुशी भी हो जाएंगे। और ये देखिए मेरा जो सिक्स इंच की पॉट में लगा हुआ है प्लांट, वो कितना अच्छा बुशी है। इससे पहले भी मैंने वीडियो शेयर किया था आप लोगों के साथ, मेरा छोटे छोटे फ्लावर प्लांट कैसे बुशी होते हैं। और आज बुशी करने के लिए नहीं, लेकिन सिंडर मीडिया की जो रोज़ फ्लावर प्लांट उसकी भी अभी Repotting करने का बिल्कुल सही समय है। और जो सॉइल मीडिया है, सॉइल मीडिया की रोज़ फ्लावर प्लांट का भी Repotting करने का बिल्कुल परफेक्ट समय है, सही समय है। देखिए सबसे पहले अपने को मीडिया तैयार कर लेना है और तैयार करने के बाद बिल्कुल आप अपना रोज़ फ्लावर प्लांट को शिफ्ट कर दीजिए इससे बड़े पॉट में। आपके पास अगर सिक्स इंच की पॉट में है तो एट इंच की पॉट में लगाइए, एट इंच की पॉट में है तो टेन इंच की पॉट में लगाइए। ऐसे करके आप अपना छोटे छोटे फ्लावर प्लांट को अभी से ही शिफ्ट कीजिए, नहीं तो इसके बाद टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ते जाएंगे तो आप अपना फ्लावर प्लांट को शिफ्ट करने के लिए यानी कि Repotting करने के लिए थोड़ा सा घबराएंगे, क्योंकि आपका प्लांट उस टाइम मुरझा सकते हैं। ये जो रोज़ फ्लावर प्लांट देख रहा है इसमें थोड़ा सा माइट्स लगा था इससे पहले और मैंने ट्रीटमेंट दे दिया था, अभी माइट्स नहीं है, बिल्कुल सब ठीक हो चुके हैं, इसमें बिल्कुल माइट्स नहीं है, ये निशान है ओनली। चलिए और एक बात है, इसमें देखिए कुछ फ्रूट्स लग चुके हैं, ये देखिए। तो मुझे फ्रूट्स तो लेना नहीं है, ये मैंने इसका काटिंग नहीं किया था। और इसके बाद भी देखिए न्यू न्यू शूट्स आ रहा है, फ्लावर खिले थे इसमें बहुत सारे। तो अभी क्या करना है, सबको कट कर देना है, यहाँ से कट कर देना है। जितने भी आप देख रहे हैं सबको कट कर देंगे हम, ये एक भी नहीं रखेंगे। और इसके लिए अभी जो सॉइल मीडिया तैयार करना है, सॉइल मीडिया मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और जो सिंडर है सिंडर के लिए भी शेयर करेंगे। सिक्स इंच की पॉट से अभी मैं आठ इंच की पॉट में ले जाएंगे। देखिए पॉट दिखाते हैं, मैंने आठ इंच की दो पॉट लिए हैं, देखिए वन टू ड्रेनेज होल देखिए बहुत ही अच्छा है, ऐसे ही ड्रेनेज होल आपका भी होना चाहिए। तो ऐसा आठ इंच का मैंने पॉट ली है, आठ इंच की पॉट में अभी मैं ड्रेनेज होल कवर कर दूंगा। मेरे पास सिंडर है बड़े टुकड़े की, मैं बड़े बड़े सिंडर इसमें डाल देंगे तो ड्रेनेज होल कवर हो जाएगा। आप मिट्टी की टूटा हुआ गमले की टुकड़े को डाल सकते हैं, मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है इसलिए मैं सिंडर डाल दूंगा। ये देखिए मैंने ड्रेनेज होल कवर कर लिए, बड़े बड़े टुकड़े की जो सिंडर है ये 10 से 12 एम एम का जो सिंडर है वो डाल दिए मैंने नीचे, ड्रेनेज होल कवर हो चुके हैं। अब सिंडर का जो रोज़ फ्लावर प्लांट है उसको मैं पहले Repotting करूँगा। इसके लिए देखिए ये सिंडर लिए हमने, ये है two to eight M M, two to eight M M का जो सिंडर है वो सिंडर आपको लेना है, बहुत ही अच्छी सिंडर है। इनकेस आपके पास अगर सिंडर नहीं है और आप अगर परचेस करना चाहते हैं या सोच रहे होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको Rajesh Kumar Mohanty जी का contact number दिया हुआ रहेगा, वहाँ से आप कांटेक्ट करके सिंडर परचेस कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया में डिलीवरी देते हैं और ये अच्छी क्वालिटी की सिंडर है। आप अगर सिंडर में जो भी रोज़ फ्लावर प्लांट को रिपोर्ट करना चाहते हैं, प्योर सिंडर में रिपोर्ट कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये जो सिंडर है इतने अच्छे हैं, इसमें आप प्योर सिंडर में रिपोर्ट कर सकते हैं। और इस इन केस आप अगर इसके साथ कुछ मिलाना चाहते हैं, यानी कि कंपोस्ट वगैरह मिलाना चाहते हैं, तो थोड़ा सा कंपोस्ट आप मिला सकते हैं। देखिए ये आठ इंच की पॉट की मैंने एक पॉट भरकर लिए है ये सिंडर, यानी कि आप जब भी सिंडर लेंगे तो कम से कम 95 परसेंट सिंडर लीजिए और 5 परसेंट आप कंपोस्ट, नीमखली, हॉर्नमिल, बोन मिल मिला दीजिए तो चल जाएगा। यानी कि इसमें मैं एक कटोरी, एक बाउल मिला सकता हूँ। ये देखिए छोटे बाउल का एक बाउल से भी थोड़ा सा कम लिए मैंने कंपोस्ट। मेरे पास बार्मी कंपोस्ट है तो मैंने बार्मी कंपोस्ट लिए है। इसके बाद एक चम्मच हमको लेना है नीम खली, ज़्यादा नीम खली नहीं लेंगे, थोड़ा सा भर कर लेना, एक चम्मच, यानी कि आठ से दस ग्राम हो सकता है ये नीम खली। और दो चम्मच हमको लेना है हॉर्नमिल, ये देखिए ये हॉर्नमिल है, ये दो चम्मच लेंगे, वन टू, ये दो चम्मच हॉर्नमिल है। और ठीक ऑलमोस्ट दो चम्मच हमको लेना है बोन मिल, ये देखिए बोन मिल है।
ये देखिए, ये दो चम्मच हो गया। ये यानी कि एक बाउल, छोटा सा एक बाउल का 200 ग्राम का एक बाउल भर के मैंने लिए हैं। कंपोस्ट, नीमखली, हॉर्नमिल, बोनमिल, और इसके साथ मिला देंगे। इससे ज़्यादा आपको नहीं मिलाना है, इतना ही मिला सकते हैं। और इसको बहुत अच्छा से आप हम मिक्स कर लेंगे। आपको अभी कोई भी फंजीसाइड वगैरह मिलाने की कोई ज़रूरत नहीं है और बिल्कुल डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। अच्छा से मिला लेते हैं। सिंडर मीडिया बन चुका है, ये मिल चुके हैं बहुत अच्छे से और इसमें से कुछ सिंडर इस पॉट में डाल देंगे। ऐसे आराम से आप डालिए। ये देखिए, ये डाल दिए हमने। आप चाहे तो थोड़ी सी और भी डाल सकते हैं। ये डाल दिए। और नहीं डालेंगे आप जो प्लांट है, इस प्लांट को, ये जो प्लांट है, ये प्लांट को निकालेंगे। इस प्लांट को निकालने के लिए आपको क्या करना है, आप लोगों को पूरा पता है, उसके बाद भी एक बार मैं बताता हूँ। ये हाथ ऐसे रखिएगा और इसको ऐसे करके पलटा लेंगे, पूरा प्लांट को ऐसे पलटा लेंगे और किसी चीज़ के ऊपर इस जगह पर थोड़ा सा ठोकर मार देंगे तो ये प्लांट आपके हाथ में आ जाएँगे। ये जो हाथ है, हाथ में आ जाएँगे। चलिए निकाल के लाते हैं। ये देखिए, निकाल लिया गया है प्लांट को और इसमें जो रूट है आप देख पा रहे हैं, रूट बाउंड हो चुके हैं। अभी आप अगर Repotting नहीं करते तो आपका फ्लावर प्लांट का ग्रोथ अच्छा नहीं होगा, इसलिए Repotting करना है। और नीचे ये देखिए बड़े बड़े जो सिंडर है, ये सिंडर को थोड़ा सा अलग कर देना है और इसके बाद हमको पॉट में बैठालना है। चलिए जो नीचे की जो बड़े बड़े सिंडर है इसको अलग कर लेते हैं। ये देखिए मैंने जो नीचे की जो बड़े बड़े सिंडर थे वो निकाल लिए हैं। अब इस प्लांट को इसके ये जो पॉट है पॉट में बैठा लेंगे। आराम से बैठलना है अपने को। चलिए मैं बैठल लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ। देखिए हमारे जो प्लांट है, प्लांट बिल्कुल बीचों बीच बैठ चुके हैं। इसके बाद हमको फिल करना है। बहुत अच्छा से आपको फिल कर देना है। ऐसे करके आप फिल कर दीजिए।
सिंडर से फिल करने के बाद कुछ स्टिक और कोई भी टूल्स की हेल्प से आपको यहाँ पर ऐसे करके प्रेस कर देना है ताकि कोई भी एयर बकेट ना रहे। ये देखिए, ये हमारी जो प्लांट है ऑलमोस्ट लग चुके हैं। ये अभी पूरे बारिश तक, यानी कि पूरे समर के बाद बरसात में इसका फिर से Repotting करेंगे। ये लग चुके हैं हमारे प्लांट। अभी जो सॉइल मीडिया का है, ये सॉइल मीडिया के लिए मैं सॉइल मीडिया शेयर करूंगा और उसका जो Repotting है वो भी दिखाते हैं। सॉइल मीडिया के लिए जो सॉइल है, ये देखिए मैंने सॉइल ले लिए है, एक पार्ट सॉइल लिए है, एक पार्ट सैंड लिए है और एक पार्ट मैंने लिए है कंपोस्ट। ये देखिए वर्मी कंपोस्ट है मेरे पास। तो थ्री इक्वल पार्ट लिए है। थ्री इक्वल पार्ट लेने के बाद एक पॉट के लिए सिर्फ आठ इंच की एक पॉट के लिए आपको दो स्पून, ये देखिए दो चम्मच हॉर्नमिल मिलाना है इसमें। ये सिर्फ आठ इंच की पॉट के लिए। और ठीक एक चम्मच हमको मिलाना है नीमखली, नीमखली हो गया। और दो चम्मच हमको देना है बोन मिल। ये देखिए bone meal, horn meal, bone meal को आप अगर चाहे तो कुछ बढ़ा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैं पंद्रह दिन अंतर से एक एक चम्मच करके देते रहता हूँ, इसीलिए ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है। आप इसको अच्छा से मिक्स कर लेंगे। हमारे सॉयल बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। आप कुछ सॉयल हमको फिल कर देना है। ये देखिए बहुत ही अच्छे और भुरभुरे सॉयल और रीचेबल सॉयल तैयार हो चुके हैं। कुछ हमको पॉट में डाल देना है ऐसे करके। ये देखिए कुछ डाल दिए, इसके बाद हल्का से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ऐसे करके। ये देखिए इसके बाद जो प्लांट है इस प्लांट को निकालना है। निकालने के लिए सेम तरीका है, ऐसे करके आप पकड़ेंगे। आपको ध्यान रखना है आपका जो प्लांट है प्लांट टूटे ना, इस बात को ध्यान रखना है। ऐसे करके आपको पकड़ना है और इसको ऐसे करके पलटाना है। पलटा के किसी के ऊपर ये जो प्लास्टिक की पॉट है इस साइड थोड़ा सा ठोकर मार देंगे तो आपका प्लांट बिल्कुल आपका हाथों में आ जाएगा। चलिए मैं निकाल के लाता हूँ।
प्लांट को निकाल लिया गया है और ये जो साइड से आप देख पा रहे हैं, देखिए इसमें जो एक ब्रांच आ रहा है, ये देखिए, तो ये ब्रांच क्या है, ग्राफ्टेड पार्ट ये है और यहाँ से जो ब्रांच आ रहा है ये शाकार है। तो इसलिए आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे कोई भी ब्रांच आएंगे, यानी कि ये है आपका ग्राफ्टेड पार्ट, ये जो ब्रांच है इसके साथ ग्राफ्ट किया गए थे, उसके नीचे से, ये नीचे की साइड से लेके नीचे से या मिट्टी के नीचे से कोई भी ब्रांचेस आएंगे उसको अपने को तोड़ देना है, अपने को रखने की कोई ज़रूरत नहीं। ये देखिए ये सकर है, जंगली है। चलिए इस प्लांट को आप लगाते हैं। लगाने के लिए ये देखिए इसमें भी जो रूट बाउंड है हो चुके हैं, बहुत ही अच्छे रूट हुआ है। इसको आप ऐसे बीचों बीच अपने को बैठल देना है। ये देखिए हमने बैठल दिए हैं और इसके बाद सॉइल फिल कर देंगे हम आराम से। सॉइल से फिल कर दिए हैं। इसके बाद एक टूल्स लेंगे, एक टूल्स लेके हल्का हाथों से ऐसे करके आपको प्रेस करना है ताकि रूट डिस्टर्ब ना हो। ये देखिए, और जो भी एयर बकेट होंगे पूरे फिल हो जाएंगे इससे आपका। फाइनली हमारे प्लांट लग चुके हैं, ये देखिए, और इतना आपको खाली रखना है। इसके बाद हमको वाटरिंग करना है। वाटरिंग करने के लिए आपको फर्स्ट टाइम बिल्कुल भरपूर मात्रा में वाटरिंग करना है। दोनों प्लांट को अच्छा से वाटरिंग कर देंगे। ये देखिए ऐसे करके आपको वाटरिंग कर देना है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आते तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो लेकर आऊँ आप तक तुरंत पहुँच सके। दोस्तों आज यही तक है, इसके बाद फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, नया जानकारी लेकर आएंगे। Thanks for watching.